मैं Teachmint पर ऑनलाइन क्लासेस क्यों लेती हूँ? <laughs> भला क्यों ना लूँ? ये इंडिया का एक लौता प्लेटफॉर्म है जो 100% फ्री है, बिना किसी लिमिट के। और नई शुरुआत करने के लिए इससे बेहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टफोन चाहिए और सुहानी शर्मा की ऑल इंडिया इंग्लिश क्लासेस हो गई शुरू। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पर टीचिंग आसान है। तो आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का number one teaching app.
Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से आर्ट एंड क्राफ्ट की जो रिक्रूटमेंट है उस भर्ती की hearing के बारे में। First of all sorry to all of you, क्योंकि मेरे को याद रहा पाँच अगस्त वाली hearing है, लेकिन ये दो अगस्त को हो चुकी है एंड बहुत लेट है आपको ये वीडियो मिला। इसमें हम बात करेंगे कि दो अगस्त की सुनवाई में ऐसा क्या रहा, नेक्स्ट डेट कब की मिली है। एज you know आपको पता भी होगा भाई, बहुत सारे कैंडिडेट्स को पहले ही पता, आ, मतलब देख लेते हैं वो ऑफिशियली जाके कि नेक्स्ट डेट क्या मिली है। तो नेक्स्ट डेट की मैं बता देती हूँ, सात अगस्त मिली है। और एफिडेविट जमा कराया गया था, जो पिछली जो hearing हुई थी आपकी अगस्त में, उस पर एफिडेविट मांगा गया था कि आप हमें एक एफिडेविट जमा कराइए, और उसका क्या रीज़न रहा वो मैं आपको दिखा देती हूँ एफिडेविट पढ़ के। तो यहाँ पे देखिए, in the high court of Punjab and Haryana at Chandigarh, यहाँ पर सारी सी डब्ल्यू पी हैं जो आप देख सकते हैं, उनहत्तर ग्यारह, उनहत्तर चौदह, बारह, बहत्तर तैंतालीस, सतहत्तर तेईस, इतने सारे ये केसेस लगे हुए हैं, जिसमें आधे जो सीएम वगैरह भी हैं आपकी और सी डब्ल्यू पी भी है। तो यहाँ पर Poonam Devi, Poonam and O R S versus state of Haryana and other, present जो हैं वो Shri Jasbir Mor, Ravinder Malik Ravi advocate for the petitioner and mister Baldev Raj Mahajan advocate general Haryana, mister Harish Nain A A G हैं हरियाणा फॉर द रिस्पोंडेंट। यहाँ पर क्या बोला गया है, ये जो आपकी hearing हुई ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई। Photocopy of the affidavit of the secretary of the respondent commission has been filed in C W P उनहत्तर ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। The same has also been circulated in the group of availability to the various counsel for the petitioner. Mr. Nain has submitted the original has been filled in the office and office to trace the same and tag along with the file. तो इन्होंने जो आपका एफिडेविट है वो पिछली जो आपकी hearing हुई थी, I think उनतीस अगस्त को हुई थी, उस hearing में जो आर्ग्यूमेंट्स हुए थे तो इनकी तरफ से इन्होंने बोला था कि आप हमें यहाँ पर इसकी फ़ोटोकॉपी दीजिए एफिडेविट की, तो इन्होंने ओरिजिनल के साथ ये अटैच कर दी है। Photocopy of the communication of chief examination examiner with the chairman of commission, ठीक है, आप देख सकते हैं photocopy of communication of the chief examiner with the chairman of commission, जो हमारे HSSC के कमीशन है, uh, जो HSSC commission के जो चेयरमैन है, सॉरी, डेटेड दो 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 हज़ार इक्कीस has been furnish in the sealed cover में भेजी थी, which has open की गई एंड रिलीज की गई थी अटैच विद फाइल के साथ। अब यहाँ पर सात नौ दो हज़ार इक्कीस आपकी जो नेक्स्ट hearing है वो सात नौ दो हज़ार इक्कीस। अब इस एफिडेविट पर दोबारा कुछ होता होगा भाई observation. Photocopy of this order be place in the file of other connected. ये सितंबर टू का नोटिस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जी एस संध्या वाला जज हैं।
यहाँ पर आपकी hearing के बारे में बात करें तो सिर्फ आर्ग्यूमेंट्स हुई हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए क्या होता है ज़्यादा कुछ पता नहीं चल पाता, और ऑफिशियली वेबसाइट पर अभी तक आपका कोई नोटिस इसके रिगार्डिंग डाला भी नहीं गया है कि भाई, अ, किस लिए क्या आर्ग्यूमेंट्स हुई और क्यों अगली डेट मिली है। सिर्फ अभी जो एफिडेविट की आपकी एक कॉपी थी जो कि कमीशन की तरफ से आपको मिल गई थी, एडवोकेट जी को मिल गई थी, तो उन्होंने अपनी मेन फाइल के साथ ही आपकी कॉपी अटैच करके आगे दे दी है जो कोर्ट की तरफ से मांगी गई थी। और यही अपडेट है। अब आपकी सात तारीख लगी है, लग रहा है कि केस बहुत जल्दी आगे बढ़ने वाला है क्योंकि जल्दी जल्दी हमें डेट मिल रही है और ये अर्जेंट hearing भी हो सकती है। तो guys this is the official notification. अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा, और इससे अलग आपको अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन है तो आप खुद भी बता सकते हैं मेरे को, और मेरे पास सिर्फ यही इन्फॉर्मेशन है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, thank you for watching.